नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं निमाई सारा, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइकोलॉजी विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन टॉपिक पर बेस्ड practice set 2 के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि लास्ट क्लासेस के माध्यम से हमने practice set 1 कवर किया है, जिसके अंतर्गत लगभग हमने 15 प्रश्नों को सॉल्व किया और जाना कि शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन टॉपिक पर बेस्ड किस तरीके के प्रश्न super tet एग्जाम्स में बनते हैं और हमने जो कंटेंट कवर किए हैं उनसे रिलेटेड प्रश्न किस तरीके से पूछे जाते हैं। आशा करता हूं कि सभी प्रश्न आपको क्लियर हो पाए होंगे। आज की क्लास में हम कुछ और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ आपके समक्ष उपस्थित हुए हैं। आज देखेंगे कि और किस तरीके से प्रश्न इस टॉपिक पर बेस्ड बन सकते हैं और यदि ऐसे प्रश्न बनते हैं तो उनको हम सॉल्व किस तरीके से करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जानते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन और इस practice set सीरीज का सिक्सटीन्थ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर 16 में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स, शैक्षिक संस्थानों हेतु प्रबंधन की कौन सी प्रविधि नहीं अपनाई जाती। यानी कि देखिए, जो शैक्षिक संस्थान होते हैं इसके अंतर्गत जो प्रबंधन है यानी मैनेजमेंट में कौन-कौन सी प्रविधि यानी कौन-कौन सी प्रविधि नहीं अपनाई जाती है। यानी कि क्वेश्चंस का लेवल देखिए, आपसे यहाँ पर नहीं पूछा गया, इसका मतलब तीन ऑप्शन आपके प्रबंधन के अंतर्गत प्रविधियां अपनाई जाती है और एक प्रविधि नहीं अपनाई जाती, वो कौन सी है ये आपको बताना है। तो देखिए, शैक्षिक संस्था का मतलब हो गया कि आपके विद्यालय में प्रबंधन की कौन-कौन सी प्रविधि नहीं अपनाई जाती। ऑप्शन ए कहता है एकतंत्रीय, ऑप्शन बी कहता है बहुतंत्रीय, ऑप्शन सी कहता है जनतंत्रीय और ऑप्शन डी कहता है बहुविकल्पीय। तो आपको बताना है कि ऐसे कौन से शैक्षिक संस्थान में प्रबंधन की कौन-कौन सी प्रविधियां नहीं अपनाई जाती है, ये आपको बताना है। तो स्टूडेंट देखिए, एक तंत्रीय मतलब एक व्यक्ति द्वारा जो बनाया गया सिस्टम होता है, बहुतंत्रीय जिसमें बहुत सारे लोगों द्वारा जो सिस्टम तैयार किए जाते हैं, और जनतंत्रीय का मतलब होता है कि पूरे सोसाइटी समाज के सभी लोगों के द्वारा जो सिस्टम बनाए जाते हैं। ये तीनों ही प्रविधियां जो है वो मैनेजमेंट के अंतर्गत आते हैं, बट एक ही ऑप्शन आपको डिफरेंट लग रहा होगा और वो है बहुविकल्प यानी ऑब्जेक्टिव। तो ये जो है प्रविधि, ऐसी कोई प्रविधि नहीं होती है जिसका यूज हम शैक्षिक संस्थानों में करते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बन जाएगा आपका डी, क्योंकि ये जो एक तंत्रीय, बहुतंत्रीय और जनतंत्रीय हैं ये सभी प्रबंधन की प्रविधियां हैं, इनका यूज आप करते हैं शैक्षिक संस्थानों में, बट बहुविकल्पीय कोई भी प्रविधि नहीं है, इसलिए इसका उपयोग हम नहीं करते हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका डी। आशा करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 17 में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि विद्यालय प्रबंधन का प्रमुख कार्य क्या है। देखिए, विद्यालय प्रबंधन का मतलब होता है स्कूल मैनेजमेंट का प्रमुख कार्य यानी कि मोस्ट वर्क क्या है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए कहता है अधिगम भ्रमण, ऑप्शन बी कहता है व्यावहारिक सुधार गुणात्मक सुधार, ऑप्शन सी कहता है अध्ययन या अध्यापन, और ऑप्शन डी कहता है प्रबंधन या नियोजन। अब आपको बताना है कि जो School Management है उनका क्या कार्य होता है, यानी कि उनके वर्क क्या होते हैं ये आपको बताना है। क्या वो अधिगम और भ्रमण करने के लिए होते हैं? तो बिल्कुल भी नहीं होते। व्यावहारिक सुधार और गुणात्मक सुधार, क्या विद्यालय प्रबंधन का कार्य यह होता है कि वो व्यावहारिक सुधार करे और गुणात्मक सुधार करे? तो ये भी नहीं होते। और सी ऑप्शन कहता है अध्ययन या अध्यापन, और डी ऑप्शन कहता है प्रबंधन या नियोजन। तो स्टूडेंट देखिए विद्यालय प्रबंधन का जो प्रमुख कार्य है उसमें सी और डी ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अगर हम देखें, मेनली जो हम School Management जो तैयार करते हैं इसका एक ही मकसद होता है कि इसमें अध्ययन सही ढंग से हो और अध्यापन यानी कि ये जो टीचिंग प्रोसेस है, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है, ये बेहतर ढंग से संचालित किया जा सके। सभी टीचर यानी सभी शिक्षक एवं कार्यकर्ता अपनी ड्यूटी को बखूबी से निभाएं और स्कूल को बेहतर ढंग से संचालित करें ताकि बच्चों का अधिक से अधिक डेवलपमेंट हो। तो इसलिए अध्ययन और अध्यापन जो है ये बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि प्रबंधन के अंतर्गत सबसे मेन जो चीज़ें हैं इसको ध्यान में रखकर ही प्रबंधन यानी मैनेजमेंट तैयार किए जाते हैं। तो इसलिए ऑप्शन डी जो है ये भी नहीं हो सकता, तो बचा हुआ ऑप्शन आपका सी ही राइट होगा, क्योंकि यही इस क्वेश्चन का बेस्ट ऑप्शन है। आशा करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि प्रबंधन क्यों आवश्यक होता है। देखिए मैनेजमेंट क्यों आवश्यक होता है ये आपको बताना है, आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए कहता है सामूहिक उद्देश्यों की पूर्ति करना, ऑप्शन बी कहता है शांतिपूर्ण माहौल बनाए रखना, ऑप्शन सी कहता है विद्यालयों में अनुशासन स्थापित करना, ऑप्शन डी कहता है शिक्षक और छात्र के मध्य परस्पर वार्तालाप करना। तो देखिए शिक्षक और छात्र के मध्य आप परस्पर वार्तालाप करते हैं, इसके लिए प्रबंधन आवश्यक होता है, तो बिल्कुल भी नहीं होता। विद्यालय में अनुशासन स्थापित करना, देखिए अनुशासन ऐसा नहीं होता कि आप बिल्कुल जो है अनुशासन को स्थापित कर देंगे, क्योंकि आज की जो शिक्षण पद्धति है वो बाल केंद्रित है, तो इसलिए विद्यालय में अनुशासन ज़बरदस्ती स्थापित करना ज़रूरी नहीं है कि बच्चे को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपना दायरा पता होना चाहिए, बच्चे अपने आप को कैसे एडजस्ट करें, उसे टीचरों से कैसे बात करनी, ये सभी चीज़ें आप बच्चे के साथ व्यवहार करके सिखाएंगे। तो इसलिए अनुशासन ज़बरदस्ती आप स्थापित नहीं कर सकते। और शांतिपूर्ण माहौल बनाए रखना, और ऑप्शन बचता है सामूहिक उद्देश्यों की पूर्ति करना। तो देखिए प्रबंधन यानी कि जो मैनेजमेंट है इसके अंतर्गत शांतिपूर्ण माहौल तो बनाए रखना ज़रूरी है, सामूहिक उद्देश्यों की पूर्ति करना यानी ए और बी ऑप्शन में अगर हम बात करें तो सामूहिक उद्देश्य मतलब यानी प्रबंधन के अंतर्गत बहुत सारे फैकल्टी मेंबर्स होते हैं जिनका सभी का सहयोग होना ज़रूरी है, और ये सभी जब एक ग्रुप में सामूहिक रूप से अपने उद्देश्य को निर्धारित करते हैं और उसकी प्राप्ति के लिए लगातार प्रयास करते हैं, तो इस तरीके से जब आप प्रयास करते हैं और अपने कार्य को संचालित करते हैं तो एक बेहतर मैनेजमेंट कहलाता है। तो अगर हम बात करें प्रबंधन क्यों आवश्यक होता है, तो इसके लिए बी ऑप्शन से बेहतर ऑप्शन है आपका ए, कि सामूहिक उद्देश्यों की पूर्ति करना जो है ये प्रबंधन का मेन उद्देश्य होता है, यही आवश्यक होता है प्रबंधन के अंतर्गत। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ए। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 19 आपसे कहता है प्रबंधन के दो प्रमुख महत्व बताए, यानी कि जो मैनेजमेंट है इसके दो प्रमुख महत्व आपको बताने हैं। ऑप्शन ए कहता है कि उद्देश्य एवं नीतियों का निर्धारण एवं शैक्षिक प्रबंध विकसित करना। ऑप्शन बी कहता है अध्यापन संबंधी कार्यविधि में बदलाव लाने हेतु नियोजन व्यवस्था में सुधार लाना। ऑप्शन सी कहता है सरकारी अधिकारियों के जांच क्रियान्वयन में सहायता मिलती है तथा शिक्षा प्रणाली में गुणात्मक सुधार लाया जाता है। ऑप्शन डी कहता है शिक्षा तंत्र का परिणात्मक एवं गुणात्मक सुधार एवं विधि व्यवस्था स्थापित करना। अब आपको बताना है कि मैनेजमेंट के जो दो महत्वपूर्ण महत्व होते हैं ये इन चारों ऑप्शनों में कौन से ऑप्शन में आपको बेस्ट दिखता है। तो अगर मैं बात करूं स्टूडेंट्स ऑप्शन नंबर बी की, तो अध्यापन संबंधी कार्यविधि में बदलाव लाने हेतु नियोजन व्यवस्था में सुधार लाना। देखिए अध्यापन संबंधी कार्यविधि में बदलाव ज़रूरी नहीं है कि आपके अध्यापन प्रोसेस सही नहीं चल रहा है। अगर आपके अध्यापन प्रोसेस सही चल रहे हैं तो उसमें आपको बदलाव लाने की ज़रूरत नहीं है, तो इसके लिए आपको नियोजन व्यवस्था में सुधार लाने की भी कोई आवश्यकता नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल नहीं हो सकता। ऑप्शन सी की अगर बात करें, सरकारी अधिकारियों के जांच क्रियान्वयन में सहायता मिलती है। देखिए आप मैनेजमेंट इसलिए नहीं करते कि आप सरकारी अधिकारियों की जो जांच है उन क्रियान्वयन कार्यक्रम में उनको हेल्प मिले, इसलिए आपको जो है मैनेजमेंट तैयार करने की आवश्यकता नहीं है, तो इसीलिए भी सी ऑप्शन नहीं हो सकता। और ऑप्शन नंबर डी कहता है शिक्षा तंत्र का परिणात्मक एवं गुणात्मक सुधार एवं विधि व्यवस्था स्थापित करना। देखिए शिक्षा तंत्र का परिणात्मक मतलब रिजल्ट और गुणात्मक सुधार, यानी ये तो सही है, लेकिन परिणात्मक शिक्षा तंत्र में जो है आप रिजल्ट बेहतर लाने के लिए आप विधि व्यवस्था स्थापित करेंगे ये ज़रूरी नहीं है। आप परिणाम की तरफ नहीं जाएंगे, आप बेहतर क्वालिटी प्रोवाइड करेंगे, ये आपका उद्देश्य होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर परिणात्मक वर्ड की वजह से ये ऑप्शन भी आपका गलत हो जाएगा। तो बचा हुआ ऑप्शन ए है जो बिल्कुल ऑप्शन राइट है, पॉजिटिव है, क्योंकि इसमें बताया गया है कि प्रबंधन के उद्देश्य एवं नीतियों का निर्धारण, यानी कि इसके क्या टारगेट है, क्या आपके लक्ष्य है और उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आपकी पॉलिसी यानी नीतियां क्या होनी चाहिए, ये निर्धारित करना और शैक्षिक प्रबंधन विकसित करना, ये आपका मोटो होना चाहिए। तो ये दोनों ही महत्व आपके प्रबंधन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका ए बनता है। बाकी तीनों ऑप्शन आपके नेगेटिव हो जाते हैं, तो इसलिए राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा ए। आशा करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 आपसे कहता है, शैक्षिक प्रशासन के किस युग में प्रशासन की समस्याओं को समझने तथा हल करने पर जोर दिया गया। मतलब जो आपके एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन है इसके किस युग में, यानी कि कौन से युग में प्रशासन की समस्या को समझने तथा सॉल्व करने पर जोर दिया गया है। ऑप्शन ए कहता है प्राचीन काल में, ऑप्शन बी कहता है मध्यकालीन काल में, ऑप्शन सी कहता है आधुनिक काल में और ऑप्शन डी कहता है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आपको पता है कि प्राचीन काल में जो शिक्षा का माध्यम था वो वेदों पर आधारित था और उसमें आपको पता है कि इसमें बाल केंद्रित शिक्षा नहीं थी, ये शिक्षक केंद्रित शिक्षा थी। तो इसलिए प्राचीन काल में तो कभी भी समस्या को समझने और हल करने पर विचार नहीं किया गया। मध्यकालीन काल की अगर हम बात करें तो इसमें आप क्या आते हैं मुस्लिम काल, और आप जानते हैं कि मुस्लिम काल में जो शिक्षा का प्रचार प्रसार था वो किस प्रकार से था। तो इसलिए ये ऑप्शन भी जो है आपकी समस्या को समझने और हल करने पर कभी जोर नहीं दिया। ऑप्शन नंबर सी आपका कहता है आधुनिक काल और ऑप्शन डी कहता है इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं हो नहीं सकता, इसलिए राइट ऑप्शन आपका बन जाएगा सी। और आप जानते हैं कि अभी जो हम साइकोलॉजी या अभी हम जिस काल में हैं वो है आधुनिक काल, और अभी हम जो ये साइकोलॉजी के अंतर्गत जितने विषय पढ़ते हैं, चाहे आप यूपी टेट में पढ़ते हैं या फिर सी टेट में, उसके बाद आप super tet में भी इतने सारे कंटेंट टॉपिक को पढ़ते हैं ताकि आपके यहाँ से तीस प्रश्न पूछे जाए और उनको आप राइट कर पाएँ। आयोग का भी यही उद्देश्य है कि आप इस टॉपिक को पहले पढ़ें, इसके प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस टॉपिक को पढ़ें, इसको समझें और आपके व्यवहार में परिवर्तन हो और आप बच्चों को समझ पाए, आप एक बेहतर सिस्टम को निर्मित कर पाए जिससे बच्चों का अधिक से अधिक डेवलपमेंट हो पाए। तो ये सभी चीज़ें मतलब प्रशासन की समस्या को समझने और हल करने पर जो जोर दिया गया है वो दिया गया है आपके आधुनिक काल में, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका सी। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 21 में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि शैक्षिक प्रशासन का एक प्रमुख उद्देश्य बताइए। देखिए जो शैक्षिक प्रशासन है यानी एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन है, इसका एक प्रमुख उद्देश्य आपको बताना है। ऑप्शन फर्स्ट कहता है कार्य संचालन करना, ऑप्शन सेकंड कहता है कार्य वितरण करना, ऑप्शन थर्ड कहता है कार्य प्रबंधन करना और ऑप्शन डी कहता है कार्य नियोजित करना। अब आपको बताना है कि शैक्षिक प्रशासन का एकमात्र उद्देश्य क्या हो सकता है। देखिए शैक्षिक प्रशासन जो पॉइंट है स्टूडेंट्स, इस टॉपिक को कवर करने के दौरान कंटेंट वाले पोर्शंस में हमने डिटेल में इस पर बातचीत की कि एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन वास्तव में होते क्या हैं और शैक्षिक प्रशासन कहते किसको हैं, इसके प्रमुख उद्देश्य कौन-कौन से होते हैं, इसके क्या कार्य होते हैं। तो इसके अंतर्गत हमने एक पॉइंट पर विशेष रूप से ध्यान दिया है कि जो शैक्षिक प्रशासन हम उस पॉइंट को कहेंगे या शैक्षिक प्रशासन हम उसको कहते हैं जो कार्य को सही ढंग से संचालित करें। मतलब आप जो है शैक्षिक प्रबंधन के अंतर्गत जो भी आप सिस्टम में जो भी नियम कानून को निर्धारित करते हैं उसको सही ढंग से नियमित रूप से संचालित करना ही शैक्षिक प्रशासन कहलाता है। इसलिए शैक्षिक प्रशासन का एक प्रमुख उद्देश्य आपका हो जाएगा कार्य का संचालन करना। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ए।
आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि प्रशासन का अर्थ बताइए। देखिए एडमिनिस्ट्रेशन का आपसे अर्थ पूछा गया है कि इसका आपको अर्थ बताना है। ऑप्शन ए कहता है प्रशासनिक कार्य करना, ऑप्शन बी कहता है कार्यों का प्रबंधन करना, ऑप्शन सी कहता है प्रशासन का संचालन करना और ऑप्शन डी कहता है कार्य संचालन करना। अब आपको बताना है कि प्रशासन का क्या अर्थ होता है। तो अगर हम बात करें प्रशासन की यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन की, तो इसका अर्थ होता है कार्यों का प्रबंधन करना। कंटेंट वाले पोर्शंस में हमने इस पर डिटेल में बात की है। अगर आपने कंटेंट वाले पोर्शंस को बहुत अच्छे से कवर किया होगा तो आप ऐसे प्रश्नों के राइट ऑप्शन तक ईजिली पहुंच सकते हैं। और अगर आपने कवर नहीं किया तो सबसे पहले आप उनको कवर कीजिए, उसके बाद practice set को सॉल्व कीजिए, तब आपको रियलाइज़ होगा कि कंटेंट में हमें क्या पढ़ना होता है, किस तरीके से पढ़ना होता है, ताकि हम इस पर बेस्ड क्वेश्चनों को सॉल्व कर पाएँ। तो अगर मैं बात करूँ प्रशासन का अर्थ है तो कार्यों का प्रबंधन करना इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आपसे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 आपसे कहता है एक तंत्रीय प्रबंधन क्या है। देखिए एक तंत्रीय यानी कि सिंगल सिस्टम जो प्रबंधन है ये किसको कहते हैं या ये क्या है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए कहता है एक अधिकारी संपूर्ण शिक्षण कार्य संभालता है। ऑप्शन बी कहता है एक अधिकारी संपूर्ण व्यवस्था को संचालित करता है। ऑप्शन सी कहता है एक अधिकारी पूरे जिले का शिक्षण कार्य देखता है। और ऑप्शन डी कहता है एक अधिकारी बहुस्तरीय योजना बनाता है। अब आपको बताना है कि जो एक तंत्रीय प्रबंधन है यानी कि सिंगल सिस्टम जो मैनेजमेंट होते हैं वो क्या होते हैं। क्या एक अधिकारी संपूर्ण शिक्षण कार्य संभालता है, या एक अधिकारी संपूर्ण व्यवस्था को संचालित करता है, या एक अधिकारी पूरे जिले का शिक्षण कार्य देखता है, या एक अधिकारी बहुस्तरीय योजना बनाता है। अब आपको बताना है कि एक सिंगल सिस्टम के तहत मैनेजमेंट क्या होते हैं, ये आपको बताना है। तो देखिए एक अधिकारी संपूर्ण शिक्षण कार्य संभालता है, ये बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि एक व्यक्ति के द्वारा आप संपूर्ण शिक्षण कार्य को नहीं संभाल सकते। दूसरी बात, एक अधिकारी संपूर्ण व्यवस्था को संचालित करता है, हाँ ये हो सकता है। ऑप्शन सी कहता है एक अधिकारी पूरे जिले का शिक्षण कार्य देखता है, ये भी नहीं हो सकता कि पूरे जिले के अंदर एक ही अधिकारी हो जो पूरे जिले का शिक्षण कार्य देखे, पॉसिबल नहीं है। और एक अधिकारी बहुस्तरीय योजना बनाता है, यानी कि एक अधिकारी मिलकर बड़े लेवल पर प्लानिंग नहीं कर सकते, योजना नहीं बना सकते। इसके लिए आपको एक सिस्टम के तहत बहुत सारे एक्सपर्ट फैकल्टी का सहयोग होना ज़रूरी है, इसलिए एक अधिकारी बहुस्तरीय योजना भी नहीं बना सकते, क्योंकि एक सिंगल व्यक्ति कोई भी प्लानिंग नहीं करता। कभी भी कोई भी शिक्षा स्तर में या किसी भी स्तर में जो प्लानिंग की जाती है उसमें बहुत सारे मेंबर्स मिलकर बैठकर डिस्कशन करते हैं, ग्रुप डिस्कशन करते हैं और एक बेहतर रिजल्ट तक पहुंचते हैं। तो इसलिए तीनों ऑप्शन नहीं हो सकते, बचाओ ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा कि एक अधिकारी संपूर्ण व्यवस्था को संचालित करता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि आपके विद्यालय में जो आपके प्रधान अध्यापक होते हैं, प्रिंसिपल होते हैं, वो पूरे व्यवस्था को संचालित कर सकते हैं, तो वो एक अधिकारी संपूर्ण व्यवस्था को संचालित कर सकते हैं और ऐसे सिस्टम को ही कहा जाता है एक तंत्रीय प्रबंधन। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका बी। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 24 आपसे कहता है स्टूडेंट्स की ग्राम शिक्षा समिति किस प्रकार की प्रबंधन समिति। यहाँ पर स्टूडेंट थोड़ा सा टाइपिंग एरर है। तो ग्राम शिक्षा समिति किस प्रकार की प्रबंध समिति है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए कहता है स्वतंत्रीय, ऑप्शन बी कहता है बहुतंत्रीय, ऑप्शन सी कहता है जनतंत्रीय और ऑप्शन डी कहता है एकतंत्रीय। तो आपको बताना है कि जो ग्राम शिक्षा समिति है यानी ग्राम शिक्षा समिति किस प्रकार की प्रबंधन समिति है, यानी कि किस तरीके की प्रबंधन समिति है। क्या वो स्वतंत्रीय है यानी कि स्वयं सिस्टम के अंतर्गत आते हैं, बहुतंत्रीय यानी कि बहुत सारे लोग आते हैं उसके अंतर्गत, या जनतंत्रीय यानी कि सभी आते हैं उसके अंतर्गत, या फिर एक तंत्रीय या सिंगल पर्सन आते हैं। तो आपको बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। अगर आपने कंटेंट वाले पोर्शंस को बहुत अच्छे से कवर किया है तो आप इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच सकते हैं, क्योंकि जो ग्राम शिक्षा समिति होते हैं स्टूडेंट्स, इसमें प्रधान अध्यापक होते हैं, आपके लेखपाल होते हैं, प्रधान प्रधान के द्वारा निर्वाचित सदस्य होते हैं, इसके बाद भी 11 अभिभावक सदस्य भी इसमें शामिल होते हैं। तो लगभग लगभग टोटल इसमें 15 सदस्य होते हैं ग्राम शिक्षा समिति के अंतर्गत। तो ग्राम शिक्षा समिति ना तो स्वतंत्रीय है ना ही जनतंत्रीय है, क्योंकि सभी इसमें आ नहीं सकते, पूरे समाज के सभी वर्ग सभी लोग इसके अंतर्गत नहीं आ सकते और स्वयं एक व्यक्ति भी नहीं आ सकता और एक सिंगल पर्सन भी नहीं आ सकते, क्योंकि जो ग्राम शिक्षा समिति है वह एक बहुतंत्रीय प्रबंधन समिति है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका बी। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि विद्यालयों में प्रबंधन के प्रमुख कितने क्षेत्र बताए गए हैं। देखिए विद्यालय में यानी कि जो आपके विद्यालय हैं इसमें प्रबंधन के या मैनेजमेंट के प्रमुख कितने क्षेत्र बताए गए, प्रमुख कितने क्षेत्र बताए गए हैं ये आपको बताना। ऑप्शन ए कहता है दो क्षेत्र, ऑप्शन बी कहता है तीन क्षेत्र, ऑप्शन सी कहता है छह क्षेत्र और ऑप्शन डी कहता है आठ क्षेत्र। अब आपको बताना है कि जो विद्यालय प्रबंधन समिति के अंतर्गत या विद्यालय में प्रबंधन के प्रमुख कितने क्षेत्र बताए हैं। तो स्टूडेंट्स अगर आपने कंटेंट वाले पोर्शंस को बहुत अच्छे से कवर किया होगा तो आप इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक ईजिली पहुंच सकते हैं।
विद्यालय प्रबंधन के प्रमुख क्षेत्रों में आपको तीन क्षेत्र बताए गए हैं, जिसके अंतर्गत एक क्षेत्र होता है आपका भौतिक संसाधन, दूसरा होता है आपका मानवीय संसाधन और तीसरा होता है आपका वित्तीय संसाधन। तो ये तीनों संसाधन क्षेत्र जो होते हैं आपके विद्यालय प्रबंधन के अंतर्गत आते हैं और यही आपसे पूछा गया है कि विद्यालय में प्रबंधन के प्रमुख कितने क्षेत्र बताए गए हैं। तो इसके अंतर्गत इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन क्षेत्र बताए गए, यानी कि ऑप्शन नंबर, तो ये ऑप्शन आपका बी है और ये ऑप्शन आपका सी है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका बी हो जाएगा कि विद्यालय में प्रबंधन के तीन क्षेत्र बताए गए हैं। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट्स की प्राथमिक कक्षाओं के बच्चों को पाठ्य पुस्तकें निःशुल्क उपलब्ध कराई जाती है। देखिए जो प्राथमिक कक्षाएं होती है यानी कि प्राइमरी लेवल पर जो वन टू फिफ्थ की कक्षाएं होती है, उसमें बच्चों को जो पाठ्य पुस्तक यानी कि जो किताबें प्रोवाइड की जाती है निःशुल्क फ्री में, ये उपलब्ध किन के द्वारा कराई जाती है? ऑप्शन ए कहता है भारत सरकार द्वारा, ऑप्शन बी कहता है राज्य सरकार द्वारा, ऑप्शन सी कहता है जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा और ऑप्शन डी कहता है अभिभावक द्वारा। तो आपको बताना है कि जो प्राइमरी लेवल पर बच्चों को जो किताबें दी जाती है निःशुल्क, वो किन के द्वारा उपलब्ध कराई जाती है? तो ना तो वो अभिभावक के द्वारा दी जाती है, ना ही जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के द्वारा और ना ही भारत सरकार के द्वारा उनको जो किताबें दी जाती हैं, आपको पता है वो एस सी ई आर टी की किताबें होती हैं यानी कि स्टेट की होती है, तो राज्य सरकार के द्वारा उनको ये पुस्तकें प्रोवाइड की जाती है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बन जाएगा आपका बी, राज्य सरकार द्वारा। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 27 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 27 आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि समय सारणी उत्तम साधन है। देखिए जो समय सारणी है यानी कि जो टाइम टेबल है ये उत्तम साधन है, यानी कि बेस्ट साधन है आपके लिए। ऑप्शन ए कहता है विद्यालय में अनुशासन स्थापित करने का, ऑप्शन बी कहता है नियमित शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का, ऑप्शन सी कहता है शिक्षकों में शिक्षण अनुशासन का, ऑप्शन डी कहता है प्रधान अध्यापक के निरीक्षण की सुविधा का। तो आप जो विद्यालय में समय सारणी यानी टाइम टेबल अगर आप बनाते हैं या आपके विद्यालय में बनता है तो ये किस लिए है? क्या ये विद्यालय में अनुशासन स्थापित करने के लिए है? तो अनुशासन स्थापित करने के लिए आप टाइम टेबल कभी नहीं बनाते। ऑप्शन बी कहता है नियमित शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का, यानी कि जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया यानी कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है वो एक नियमित तरीके से एक नियम के अकॉर्डिंग चलता रहे, तो ये ऑप्शन हो सकता है। ऑप्शन सी कहता है शिक्षकों में शिक्षण अनुशासन, जो टीचरों में शिक्षण के प्रति अनुशासन, तो इसके लिए आप टाइम टेबल कभी तैयार नहीं करते, इसलिए सी ऑप्शन भी नहीं हो सकता। और ऑप्शन डी कहता है प्रधान अध्यापक के निरीक्षण की सुविधा, यानी कि प्रधान अध्यापक को निरीक्षण करने में आसानी हो, इसलिए आप टाइम टेबल निर्मित नहीं करते हैं। तो तीनों ही ऑप्शन आपके हो जाते हैं गलत। बचा हुआ ऑप्शन आपका बी इस क्वेश्चन का राइट हो जाता है कि नियमित शिक्षण अधिगम प्रक्रिया यानी कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को एक नियमित ढंग से प्रॉपर वे में चलने के लिए आप टाइम टेबल तैयार करते हैं और यही सबसे बेस्ट साधन माना जाता है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका बी। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 28 आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि छोटे बच्चों के लिए एक पीरियड की उपयुक्त अवधि होगी। देखिए छोटे बच्चे जो होते हैं उनके लिए एक पीरियड यानी कि एक पीरियड की उपयुक्त अवधि क्या होगी ये आपसे पूछा है। ऑप्शन ए कहता है 10 से 15 मिनट, ऑप्शन बी कहता है 30 से 35 मिनट, ऑप्शन सी कहता है 60 से 70 मिनट और ऑप्शन डी कहता है 70 से 80 मिनट। तो स्टूडेंट्स आपने माइक्रो टीचिंग वाले पोर्शंस में माइक्रो टीचिंग को बहुत अच्छे से कवर किया होगा, यानी सूक्ष्म शिक्षण के अंतर्गत जो उसके छः पद होते हैं उन छः पद के टाइम पीरियड भी मैंने आपको बताए हैं। तो उन पीरियडों को, उन टाइम पीरियडों को यदि आप काउंट करेंगे तो उसके हिसाब से भी आप इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक ईजिली पहुँच सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आपने बीएड या फिर डीएलएड के दौरान आपने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस अवश्य किए होंगे, आपके प्रैक्टिकल अवश्य चले होंगे, तो उस दौरान भी आपने बच्चों को पढ़ाया होगा सरकारी विद्यालयों में या किसी भी संस्था में, कोई भी संस्था है शैक्षिक संस्था, उसमें आपने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस अवश्य किए होंगे। तो आपको उस बिहाफ पर भी आप इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि वहां पर आपको 10 से 15 मिनट नहीं दिए जाते, 60 से 70 मिनट नहीं होता और 70 से 80 मिनट भी नहीं हो सकते। बचा हुआ ऑप्शन आपका 30 से 35 मिनट और माइक्रो टीचिंग में भी आप 6 के 6 स्टेज को अगर आप काउंट करते हैं तो 30 प्लस मिनट पर पहुंचते हैं, यानी 30 से 35 मिनट ही इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा और यही एक पीरियड की उपयुक्त समय अवधि होती है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका बी। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 29 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 29 आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि विद्यालय में शिक्षण के अलावा बच्चों में विकास हेतु विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। यानी कि जो विद्यालय है इसमें शिक्षण के अलावा बच्चों के विकास में या बच्चों के विकास के लिए विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए, यानी कि विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। तो किस पर दिया जाना चाहिए? ऑप्शन ए कहता है गणित विषय पर, ऑप्शन बी कहता है अंतर्निहित गुणों पर, ऑप्शन सी कहता है अंतर्निहित शक्तियों पर और ऑप्शन डी कहता है अंतर्निहित गुणों एवं शक्तियों पर। अब आपको बताना है कि विद्यालय में शिक्षण के अलावा यानी टीचिंग के अलावा भी आपको बच्चों के विकास के लिए विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। तो सिर्फ गणित विषय पर आप नहीं दे सकते, और भी विषय होने चाहिए, इसलिए ऑप्शन नंबर ए नहीं हो सकता। ऑप्शन नंबर बी कहता है अंतर्निहित गुण, यानी कि उस बच्चे के अंदर जो गुण समाहित है उस पर ध्यान देना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। ऑप्शन सी कहता है अंतर्निहित शक्तियों पर, यानी कि उस बच्चे के अंदर क्या कैपेबिलिटी है इस पर, तो ये भी बिल्कुल सही ऑप्शन है। ऑप्शन डी कहता है अंतर्निहित गुणों एवं शक्तियों पर। अगर मैं बात करूं बी और सी ऑप्शन, ये दोनों के दोनों ऑप्शन आपके डी में आ जाते हैं, अंतर्निहित गुणों एवं अंतर्निहित शक्तियों पर। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का बेस्ट ऑप्शन आपका डी है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन भी आपका डी हो जाएगा। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चन के लेवल को भी समझ पा रहे होंगे कि एग्जामिनर किस माइंडसेट के साथ आपके लिए प्रश्न बना रहे हैं या प्रश्न पूछते हैं।
तो यही मेन उद्देश्य है आपको रियलाइज़ कराना कि इस टॉपिक को आपको कैसे पढ़ना होता है, इस टॉपिक से रिलेटेड किस प्रकार से क्वेश्चंस बनते हैं, कैसे फैक्चुअल क्वेश्चन बनते हैं, कैसे अंडरस्टैंडिंग लेवल पर आपकी क्वालिटी की जांच की जाती है, आपके व्यवहार की जांच की जाती है। आप देख पा रहे हैं कि बी ऑप्शन भी राइट है और सी ऑप्शन भी राइट है और दोनों ऑप्शन को मिक्स करके डी में डाला गया। बच्चा क्या होता है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि चारों ऑप्शन पढ़ते हैं और जैसे ही बी में देखा अंतर्निहित गुण तो तुरंत उस पर क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे, बाकी के नीचे दो ऑप्शन नहीं देखेंगे, जिससे उनके क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं। क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया कि साइकोलॉजी में चारों ऑप्शंस गलत नहीं होते हैं, चारों ऑप्शन सही भी होते हैं, लेकिन उनमें भी आपको बेस्ट ऑप्शन छांटना होता है। स्टूडेंट्स, यही उद्देश्य है कि मैं जो आपको practice set के दौरान क्वेश्चन सॉल्व कराता हूं ताकि आपको रियलाइज़ कराऊं कि क्वेश्चंस के लेवल कैसे होते हैं और आप बेस्ट ऑप्शन तक कैसे छांट कर पहुँच सकते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये सभी पॉइंट्स क्लियर हो पाते हैं और जो मैं बताने की कोशिश करता हूँ उसको आप समझ पाते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपके माइंड्स में कोई डाउट्स है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। और इस practice set का ये लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर तीस में आपसे पूछा गया है, अधिगम प्रबंधन का महत्वपूर्ण पक्ष है, यानी कि जो अधिगम प्रबंधन है यानी कि लर्निंग जो मैनेजमेंट है इसका महत्वपूर्ण पक्ष यानी कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पक्ष यानी एरिया क्या है, ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए कहता है अनुशासन, ऑप्शन बी कहता है दंड, ऑप्शन सी कहता है डांट फटकार और ऑप्शन डी कहता है प्रशासन। तो स्टूडेंट्स अगर मैं बात करूँ तो दंड जो है नेगेटिव हो जाता है, ये नहीं हो सकता। डांट फटकार भी नेगेटिव में चला जाएगा, ये भी नहीं हो सकता। और ऑप्शन ए और डी दोनों ही राइट है। अनुशासन स्थापित करना भी मैनेजमेंट का ही एक पक्ष होता है और प्रशासन भी, लेकिन अनुशासन और प्रशासन में अगर मैं बात करूं तो सबसे बेस्ट हो जाता है कि प्रशासन सबसे बेस्ट हो जाता है, क्योंकि अनुशासन भी प्रशासन का एक हिस्सा है। प्रशासन के अंतर्गत आप पूरी व्यवस्था को संचालित करते हैं, उसके नियम कानून को सही ढंग से नियमित तौर से संचालित करने की कोशिश करते हैं, जिसके अंतर्गत अनुशासन, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस, अध्ययन अध्यापन प्रोसेस, सभी चीज़ें जो है प्रशासन के अंतर्गत आ जाते हैं। इसलिए बेस्ट ऑप्शन आपका डी है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन भी आपका डी हो जाएगा, यानी अधिगम प्रबंधन का महत्वपूर्ण पक्ष आपका है प्रशासन इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। आशा करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। और आपने देखा कि जो practice set टू के दौरान हमने जो फिफ्टीन प्रश्न सॉल्व किए हैं उन प्रश्नों का लेवल किस प्रकार का है और इस टॉपिक से रिलेटेड किस तरीके से आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। आशा करता हूं कि सभी प्रश्न आपको इजीली क्लियर हो पाए होंगे, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स आपके मन में बनता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊँ तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।